हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। परमानेंट गवर्नमेंट job की बात करेंगे इस वीडियो में। 410 पोस्ट पर vacancy आई है, जहां any graduate pass candidate apply कर सकते हैं। बेसिक पे की ही अगर हम बात करते हैं तो 25,500 बेसिक पे रहने वाली है और Salary जो है 81,000 से भी अधिक जाएगी। यहाँ पर जो है last date 9 मई है, अगर आप आवेदन कर सकते हैं। पोस्ट का नाम है असिस्टेंट या क्लर्क इन सिविल कोर्ट, तो बिल्कुल आवेदन करिएगा। स्नातक इसमें मांगा गया है। बाकी जो है डिटेल इंफॉर्मेशन के लिए नोटिफिकेशन देखेंगे, किस राज्य की vacancy है, क्या एज कही गई है, एज रिलैक्सेशन कैटेगरी वाइज जो है किसे दिया गया है, सिलेक्शन कैसे रहेगा, बाकी सारी चीजें। ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आए। High court of Jharkhand Ranchi से ये vacancy है। पोस्ट का नाम है असिस्टेंट्स या clerk in civil court of state of Jharkhand. बाहरी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अनरिजर्व कैटेगरी की 130 vacancy है। शेड्यूल कास्ट की 58 है, शेड्यूल ट्राइब की 143 है, बीसी 138, बीसी 214, ईडब्ल्यूएस की 27 है। कुल 410 पोस्ट पर vacancy है, जिसमें रिजर्वेशन है वुमेन, वुमेन के लिए रिजर्वेशन इसमें से रखा गया। 14 vacancy वुमेन कैंडिडेट के लिए है और ये जो संख्या है ये घटाई और बढ़ाई जा सकती है बिल्कुल। स्टार्टिंग date जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन की 10 अप्रैल 2024 से आवेदन स्टार्ट है और 9 मई 2024 है। तो मुझे लगा कि कोई स्नातक पास कैंडिडेट सरकारी नौकरी सर्च कर रहे हैं, जहां पर बाहरी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। झारखंड राज्य की vacancy है, तो आप जो है इस vacancy को, इस नोटिफिकेशन को अच्छे से देख लेंगे। 9 मई तक ही अप्लाई आप कर पाएंगे। लेवल 4 के अकॉर्डिंग Salary रहेगी 25,500 से 81,100। इसमें क्वालिफिकेशन कहा है ग्रेजुएशन, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स, किसी से भी आपने स्नातक किया है, ग्रेजुएशन आपने complete की है और आपके पास knowledge of computer operation is essential. Certificate, diploma, degree कुछ नहीं मांगा है इसमें कंप्यूटर्स का, लेकिन नॉलेज बस होनी चाहिए। और इस टाइम जो है हर कैंडिडेट को कंप्यूटर की नॉलेज तो रहती ही है। उम्र की हम बात करें तो 21 से लेकर 35 वर्ष तक के candidate unreserved category and EWS category की उम्र है। 37 ईयर तक BC 1, BC 2 category के लिए, 38 ईयर जो है फीमेल कैंडिडेट, चाहे वो अनरिजर्व कैटेगरी की है, ईडब्ल्यूएस की है, BC 1, BC 2 किसी भी कैटेगरी की है।
S C S T category के लिए जो है 40 वर्ष तक की उम्र है, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए। पीडब्ल्यूडी के लिए 10 साल की छूट है, ठीक है, यानी 35 अधिकतम उम्र है अनरिजर्व कैटेगरी की और 45 ईयर तक के कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी के आवेदन कर सकते हैं। Merit list will be prepared on the basis of marks. Exam रहेगा और उसके बाद इंटरव्यू रहेगा। उसके बाद जो है एग्जामिनेशन फीस की हम बात करें तो यहाँ पाँच सौ रुपये फीस जो है unreserved category, EWS, BC one, BC two यानी ओबीसी जो कैटेगरी है उनकी फीस रहेगी पाँच सौ रुपये। एक सौ पच्चीस रुपये एससी एसटी कैटेगरी की है और person with disabilities PWD category की एग्जामिनेशन फीस नहीं है, छूट दी गई है फीस में। Scheme of examination, syllabus and other detail. तो रिटन test जो है आपका 90 मार्क्स का होगा। क्वालिफाइंग मार्क्स जो है अनरिजर्व कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के जो है 40% आपको मार्क्स लाने हैं क्वालिफाई करने के लिए और एससी एसटी को 30% लाने हैं। कंप्यूटर स्किल test जो होगा वो केवल क्वालिफाइंग इन नेचर रहेगा। 100 word, 20 word per minute typing speed. Interview जो है वो 15 मार्क्स का रहेगा और पंद्रह में से पाँच मार्क्स जो है वो सभी कैटेगरी को क्वालिफाई करने के लिए चाहिए ही। syllabus जो है आप लोगों को वेबसाइट पर ही चेक करना होगा। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, रिक्रूटमेंट में यहां पर फाइव नंबर पर एडवर्टीजमेंट है, इस पर क्लिक करेंगे, नोटिफिकेशन को चेक करेंगे। चेक करने के बाद आप लोगों को इसके ऊपर ही link for applying online application form मिल जाएगा और आप लोग अप्लाई कर सकते हैं जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है। क्वालिफिकेशन भी ज़्यादा नहीं मांगी गई है, केवल ग्रेजुएट ग्रेजुएशन मांगी गई है। तो चलिए, ऐसी ही vacancy अगर मुझे लगता है कि कैंडिडेट के लिए सही रहेगी, आवेदन कर सकते हैं, तो आप लोगों के लिए हर राज्य की vacancy को कवर किया जाएगा। मोस्टली जो है टीचिंग लाइन की जो vacancy है उसे मैं कवर करती ही हूँ, चाहे वो सरकारी हो, प्राइवेट हो या फिर ऐसे डिपार्टमेंट की जो कि आप लोगों को नहीं पता लगती। Thank you.